धनबाद के बागमारा थाना अंतरगत माटी गड़ इस्तित एक किराना दुकान से 60,000 नगत की चोरी की घटना को नाबालिक के द्वारा अंजाम दिया गया था जिसे पुलीस ने सिकायत मिलने के बाद चंद घंटे बाद सुलजा लिया पुलीस ने चोरी की रकम के साथ नाबालिक चोर को गिरफतार कर लिया गिरफतार नाबालिक चोर को पुलीस ने नियाई की रासत में बुद्वार की सुबा भेज दिया बागमारा थाना चेत्र के माटी गड़िस्तित एक किराना दुकान में आठ नमबर की देर रात्री चोरी की घटना को नावालिक चोर द्वारा अंजाम दिया गया था घटना दुकान में लगे सिसी टीवी में कैद हो गई थी बुक्तबोगी दुकानदार सब्बीर अंसारी ने मामले की लिखित सिकायत 9 नमबर के दोपहर पुलीस से की थी पुलीस सिसी टीवी फुटेज में कैद नावालिक की पहचान करने के बाद चोरी का रकम बरामत किया नावालिक चोर को गिरफतार कर लिया गया बुधवार के सुबह नावालिक चोर को नियाई खिरासत में भेज दिया गया मामले में प्रभारी, थाना प्रभारी, मानस साधू ने बताया कि चोरी की घटना दुकान में लगे सिसी टीवी में कैद हो गई थी जिसके बाद नावालिक चोर की खोजबीन की गई नावालिक चोर को चोरी की रकम के साथ हिरासत में लिया गया पूस्ताच में नावालिक चोर ने चोरी करने की बात को स्विकार किया नावालिक पर मामला दर्ज करने के बाद नयाई खिरासत में भेज दिया गया है